Folding Symmetry मेथड बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है equivalent resistance पता करने के लिए। अगर आपको कोई सिमेट्रिकल सर्किट दिया हुआ है और उसका equivalent resistance निकालना है ए एंड बी के बीच में, ए एंड बी के अलोंग अगर ये सर्किट सिमेट्री है तो इस पॉइंट का पोटेंशियल एंड इस पॉइंट का पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा। जब पोटेंशियल सेम होगा तो हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला देंगे। इसी को हम क्या बोलते हैं, फोल्डिंग मेथड। तो यहां से हम इसको फोल्ड कर देंगे तो ये रेजिस्टेंस और ये रेजिस्टेंस parallel हो जाएगा, ये और ये parallel हो जाएगा और ये और ये parallel हो जाएगा। फिर हम जब सिंप्लीफाई करेंगे तो कुछ इस तरह का आ जाएगा। यहाँ पे हम मिरर सिमेट्री लगाएंगे तो इससे कोई भी करंट फ्लो नहीं हो रहा है, यानी कि डमी रेजिस्टेंस है, तो ये दोनों सीरीज में हो जाएंगे और ये दोनों सीरीज में हो जाएंगे, तो हमारा कुछ इस तरह का सर्किट हो जाएगा। तो यहाँ से जो equivalent resistance होगा वो बेसिकली क्या हो जाएगा, two R into R divided by two R plus R, यानी कि इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, टू आर बाई थ्री।